नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. वैसे तो हम सभी को पता है कि china और यूएस के बीच में संबंध अच्छे नहीं है, लेकिन साथ में एक बात और भी जोड़ दूं कि जितना डिपेंडेंट china यूएस के ऊपर है, उतना ही डिपेंडेंट यूएस भी china के ऊपर है। और खास करके अगर बात किया जाए साल 2017 से, यानी कि जब से प्रेसिडेंट शी अपने दूसरे टर्म को संभाले हैं, तब से बहुत बार ऐसा हुआ है कि china डायरेक्टली यूएस के इंटरेस्ट को चैलेंज किया है। इसी में आगे बढ़ते हुए china के टॉप diplomat Wang Yi ये डायरेक्टली कहते हैं कि ताइवान china का हिस्सा है और किसी भी तरीके से यूएसए ताइवान को एक इंडिपेंडेंट नेशन समझने का गलती ना करे। ये स्टेटमेंट अपने आप में एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट हो जाता है जब सामने वाला देश यूएस हो तो। अगर आप सोसाइटी को ऑब्जर्व करेंगे या इतिहास पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो स्ट्रॉन्गर फोर्स होता है वो वीकर फोर्स को कंट्रोल करता है। इसी बीच चाहे आप china की बात कर लें या भारत की बात कर लें या किसी भी और अन्य हिस्से की बात कर लें, तो जब भी कोई एक स्ट्रॉन्गर राजा आए होंगे तो वो अपने आसपास का एरिया को कैप्चर किए होंगे। तो कहने का मतलब है कि अगर आप china के इतिहास को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कभी ताइवान उसका हिस्सा था, कभी नहीं था, डिपेंड करता है टाइम पीरियड के ऊपर। लेकिन जब देश काफी मजबूत हो जाता है तो वो आसपास के एरियाज को कंट्रोल करना शुरू करता है और साथ में वो इतिहास के उस पन्ने को पलटना शुरू करता है जिस इतिहास के पढ़ने से उसे बेनिफिट पहुंचे। इसी में अगर हम बात करें तो china ताइवान को एक अपना हिस्सा मानता है और वो बहुत बार ये कहा है कि आज या कल वो ताइवान को कंप्लीट तरीके से china में मिला लेगा। ये है यूएस के सिक्योरिटी एडवाइजर Jake Sullivan और ये है Wang Yi. इनके बारे में कहा जाता है कि ये प्रेसिडेंट शी के काफी करीब हैं और इनके जो मेजॉरिटी ऑफ स्टेटमेंट्स आते हैं वो काफी बोल्ड स्टेटमेंट आते हैं। और ये जो कहा गया है कि ताइवान china का हिस्सा है और किसी भी तरीके से यूएस ये गलती ना करे कि वो ताइवान को एक इंडिपेंडेंट नेशन समझे, ये स्टेटमेंट दिया गया है Wang Yi के द्वारा। यहाँ पे जो एज एन इंडियन या स्टूडेंट हमें नोटिस करने वाली बात है हमारे लिए वो ये है कि किस तरीके से china और यूएस हाई रैंकिंग ऑफिसर्स या लीडर्स को इन्वॉल्व करते हैं और हर वक्त यही कोशिश करते हैं कि किसी भी तरीके से जो मामला है वो एक हद के बाद ना बढ़े। तो कहने का मतलब है कि यूएस डायरेक्टली वॉर में खुद नहीं जाना चाहता है क्योंकि उसे पता है कि कोई भी जीते या कोई भी हारे, लेकिन उस वॉर का डैमेज इतना ज्यादा हो जाएगा कि इस वॉर डैमेज से निकलते निकलते ही काफी वक्त निकल जाएगा। अगर आप प्रेसिडेंट शी और प्रेसिडेंट बाइडेन के अगर बीच में आप कंपेयर करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि प्रेसिडेंट शी ज्यादा बोल्ड है, इनके डिसीजन ज्यादा बोल्ड होते हैं। और वहीं पे अगर बात किया जाए Joe Biden के बारे में तो इनके बारे में कहा जाता है कि ये यूएस के अब तक के सबसे वीकेस्ट प्रेसिडेंट हैं। और साथ में साल 2017 के बाद प्रेसिडेंट शी कह ले या china ओवरऑल कह ले, इनके बहुत सारे ऐसे स्टेप्स लिए गए हैं इनके द्वारा जो कि काफी अपने आप में प्रोवोकेटिव था। तो बहुत बार कुछ एक्शंस ऐसे भी लिए जाते हैं उसके मदद से आप दूसरे देश का जो रिएक्शन है उसको आप चेक करते हैं। बहुत बार ऐसा हुआ है कि china का जो एयरफोर्स है वो ताइवान के एरिया में घुस जाता है काफी देर तक वहां पे रहता है और फिर वापस आ जाता है। रिसेंटली ऐसा ही कुछ किया गया है जापान के साथ में भी। तो इससे कम से कम दो चीज होता है, एक तो china अपना प्रेजेंस फेल्ट करवाता है और साथ में वो ये बताता है कि भले आपके संबंध यूएस के साथ अच्छे हो, लेकिन इस रीजन में हमसे स्ट्रांग कोई नहीं है। और कितनी बार वो ये देखता है कि जब वो ताइवान के एरिया में घुस जाएगा तो एग्जैक्टली ताइवान क्या स्टेटमेंट यूज करेगा, चाहे normal day to day life रहे या किसी भी देशों के बीच में संबंध के बारे में बात रहे, एक टाइमिंग का अपने आप में काफी इंपॉर्टेंस होता है। अगर किसी भी तरीके से यूएसए और china के बीच में एस्केलेशन बढ़ रहा और उस चीज के बारे में अगर ऑन टाइम बातचीत ना किया जाए तो चांसेस काफी हाई होता है कि रिलेशन और भी खराब हो जाए। इन्हीं सबको देखते हुए यूएस और china अपने अपने तरफ से हाई रैंकिंग ऑफिसर्स को अपॉइंट करते हैं और उनको ये एक्सेस दिया जाता है कि आप वीडियो कॉल करके इस मैटर के बारे में आप बात करें ताकि जो मामला है वो एक हद के बाद आगे ना बढ़े। तो यहाँ से भी जो हमें सीखने वाली बात है कि वो किस तरीके से china यूएस पॉसिबली एग्रेशन के साथ सभी मेजर्स को वो अडॉप्ट करते हैं जिससे कि एक पॉइंट के बाद एस्केलेशन ना बढ़े। और साथ में अगर आप बात करें तो जो यूएस का रिस्पॉन्स रहता है वो ऑलमोस्ट हम कह लें कि बहुत ही सबमिसिव रिस्पॉन्स रहता है, जहां पे वो जो china कहा है उसको ऑलमोस्ट वो मानता है। और साथ में अगर हम बात करें तो बीते कम से कम 10 सालों में china का जो एक्सपेंशन है वो मिडिल ईस्ट में काफी बढ़ा है और बहुत हद तक हम कह लें कि यूरोपियन नेशंस में, जिसमें कि 27 कंट्रीज है, उसमें भी कुछ सेलेक्टेड कंट्रीज के अंदर चाइनीज इन्वेस्टमेंट खूब बढ़े हैं बीते कुछ सालों में। तो इससे क्या हुआ है कि china एक ग्रुप के अंदर अपना एक फेवरेबल ग्रुप क्रिएट कर दिया है, जहां पे अगर कोई भी ऐसा डिसीजन लिया जाएगा जो china के अगेंस्ट है तो उन सब देश उस डिसीजन को अपोज करेंगे। तो यहां से भी बताया जा रहा कि अगर आपके देश के पास खूब पैसे हैं और अगर आप उसका इन्वेस्टमेंट सही तरीके से करते हैं तो डेफिनेटली आपका जो ग्लोबल एक्सपेंशन है वो बढ़ता है और आपका जो फॉरेन पॉलिसी है वो और भी इंडिपेंडेंट होता है। साथ में china के लिए जो सबसे बड़ा कंसर्न है वो ये है कि इसके जो प्रोडक्ट्स यूएस में, यूके में या कनाडा में जो उतरते हैं उसके ऊपर भारी मात्रा पे जो टैक्सेस है वो लगा दिया गया है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर 100% का टैक्स लगा दिया गया है लगभग, और ये इन फ्यूचर बढ़ भी सकता है। जहां तक बात किया जाए सेमीकंडक्टर के बारे में या सोलर सेल्स के बारे में तो इसके ऊपर लगभग 50% के आसपास का टैरिफ है। तो कहने का मतलब है कि अगर आप किसी भी देश का प्रोडक्ट को अपने देश में आने से रोकते हैं तो आप उसके ऊपर टैक्स बढ़ा देते हैं। तो ओवरऑल जो कंज्यूमर होते हैं जो आपके प्रोडक्ट को कंज्यूम करते हैं उसे काफी हेवी प्राइस पे करना पड़ता है। तो इससे क्या होता है कि जो यूएस के मैन्युफैक्चरर्स रहेंगे उनको एक बूस्ट मिलेगा और चाइनीज प्रोडक्ट को एक डिस्करेजमेंट मिलेगा, जिसके कारण क्या है कि कहीं ना कहीं जो china का इकोनॉमी है उसे नुकसान पहुंचेगा। और साथ में china के लिए जो सबसे बड़ी कंसर्न है वो ये है कि अगर यूएस किसी भी तरीके से चाइनीज प्रोडक्ट के ऊपर अगर वो सैंक्शन लगाता है या किसी भी तरीके से टैरिफ बढ़ाता है तो इसको देख के बहुत सारे देश है वो भी यही करना शुरू कर देते हैं। ये हमारे सामने एक आर्टिकल है कनाडा का, जहां पे वो यूएस को देखते हुए इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर 100 परसेंट का वो टैरिफ इम्पोज कर दिया है। और जहां तक बात किया जाए china के इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में, तो जो मार्केट एक्सपर्ट्स है उनका ये कहना है कि china बहुत ही सस्ते कीमत पे बहुत ही हाई क्वालिटी का इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रोड्यूस करना शुरू कर दिया है। तो अगर किसी भी तरीके से कनाडा के मार्केट में या यूएस के मार्केट में एक लिमिट के बाद अगर चाइनीज व्हीकल्स अगर वहां पे पहुंच जाएंगे तो एक सर्टन टाइम के बाद जो चाइनीज व्हीकल्स है उसको वहां पे रोक पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप बहुत ही सिंपल शब्दों में समझना चाहेंगे तो china आज के डेट में यूएस में अपने सामान को इतना ज्यादा भेजना शुरू कर दिया है कि कहीं ना कहीं जो यूएस कांग्रेस है वो परेशान हो गए हैं और उनके पास जो china का सामान है उसका कोई उनके पास ऑल्टरनेट नहीं है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.